नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल अल्टिमेट नौलेश पर दोस्तों आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि दुनिया के अलग-अलग देशों में अलग-अलग धर्म और समुदाए के लोग रहते हैं दुनिया भर में अलग-अलग जनजातियां पाए जाती है जिनकी अपनी अलग पहचान खासियत और अपनी एक परंपरा मानी जाती है दुनिया भर के अलग-अलग देशों में पाए जाने वाले ये समुदाए और जनजातियां अपने रहन सहन अपने खानपन और शादी वि से एक जनजाती भारत में भी निवास करती है जिसे खासी जनजाती के नाम से जाना जाता है जो कि भारत के मिगाले में रहती है दुनिया भर में पाये जाने वाली अन्य जनजातियों के मुकाबले खासी जनजाती इसलिए खास मानी जाती है क्योंकि ये जनजाती दुनिया की उन जनजातियों में गिनी जाती है जहां पर पुरुसों की जगा महिलाएं प्रधान यानि के प्रमुक होती है इस बात को तो आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते ही होंगे के दुनिया भर में मुख्य तोर पर पुरुस प्रधान समाज है तो उस लड़की के घर वाले काफी खुश होते हैं और लड़की के जन्म होने पर यहाँ पर खुशिया मनाई जाती है तो वहीं पर जब भी किसी के घर लड़का पैदा होता है तो लड़का पैदा होने पर इस जनजाती के लोग मातम मनाते हैं क्योंकि इस जनजाती के लोग लड़का पैदा होने को काफी बुरा मानते हैं इस जनजाती के अंदर महिलाओं के ऊपर नहीं तो कोई प्रतिबंध होता है और नहीं महिलाओं के ऊपर कोई रोक्टोख होती है इनकी सोच दुनिया में पाये जाने वाली सोच से काफी अलग है क्योंकि आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि दुनिया भर में हर समाज के अंदर जादातर पुरुसों को ही प्रधान माना जाता है और उन्हें ही प्रात्मिक्ता दी जाती है यहाँ पर दुनिया भर में शादी के बाद एक महिला अपने ससुराल जाकर के रहती है तो वहीं पर खासी जंजाती के अंदर जब भी किसी पुरुस की शादी होती है तो उस पुरुस को अपने ससुराल में ही रहना पड़ता है यानि के यहाँ पर शादी के बाद एक लड़का लड़की के ही घर रहता है हाला कि अभी कुछ सालों में यहाँ के पुरसों ने इसके खिलाफ आवाज उठाई है और इस बात को कहा है कि वो महिलाओं का अपमान नहीं करना चाहते वो बस सिर्फ और सिर्फ बराबरी का हक चाते है इस समाज की महिलाएं अपनी लाइफ में कई पुरसों से शादी करने के लिए भी पूरी तरह से आजाज होती है इस समाज में सारे फैसले सिर्फ और सिर्फ महिला के द्वारा ही लिये जाते है यहाँ पर बच्चों का सरनेम भी मा के सरनेम पर ही रखा जाता है यहाँ के बाजार और दुकानों पर भी सिर्फ और सिर्फ महिलाओं का अधिकार होता है और वही यहाँ पर बाजार और दुकानों को नियंतरित करती है इस जन जाती में सबसे छोटी बेटी को जायदात का सबसे जादा हिस्सा दिया जाता है इस समुधाय की लड़कियां बच्पन से जानवरों के अंगों से खेलती है जिनके बाद में वो आभूशन बना करके पहनती है इस समुधाय की एक सबसे अजीबों गरीब और विच्च जेताय मौझूध है जो की दुनिया से पूरी तरह से अलग है उनके जीवन जीने का तरीका आज के मौडर्न जवाने से पूरी तरह से अलग माना जाता है दोस्तों आप लोगों का खासी जन जाती के बारे में क्या सूचना है क्या आप लोग इस समुधाय की परमपरा और दीती दिवाज को अच्छा मानते हैं या फिर बुरा मानते हैं आपकी जो भी राय हो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही